अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Nadwi Arabic Academy. आज का जो हमारा lecture है वो इस बात पर है कि हम अरबी में अब sentence बनाना सीखने लगे हैं। तो हम सबसे पहले नाउन के sentence से स्टार्ट करेंगे कि जो sentence नाउन से बनते हैं, जिसे इंग्लिश में नाउन एंड predicate भी कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में subject एंड predicate भी कहा जाता है, ये सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे। तो हम पहले सारी चीज़ें जान चुके हैं कि इनडिफिनिट क्या होता है, डिफिनिट क्या होता है। तो एक बात हमें याद रखनी है कि बहुत आसान सी, कि नाउन जो होगा हमारा इस sentence में, जो नाउन होगा हमारा इस sentence में, उसके ऊपर अलिफ लाम आता है, और जो predicate होता है हमारा उसके ऊपर अलिफ लाम नहीं आता है। The main thing is we have to know, we have to keep in our mind that कि we have to use alif lam with the noun and we don't use alif lam with, uh, predicate. So जो हमारा पहला वर्ड है, जैसे अत-तालिब, जिसको कहते हैं स्टूडेंट, द स्टूडेंट, मुज्तहिदुन हार्ड वर्किंग, अत-तालिबु मुज्तहिदुन, the student is hard working. अल-माउ बारिद, the water is cold. अल-माउ बारिद, the water is cold. बहुत आसान है, कोई सा भी वर्ड लीजिए आप, कोई भी वर्ड ले लीजिए, लेकिन अभी हम जो बात कर रहे हैं ये बात ध्यान में रखें कि हम जो बात कर रहे हैं वो सिर्फ मैस्कुलिन की बात कर रहे हैं, फेमिनिन की बात अभी नहीं कर रहे हैं। जैसे हमें कहना है द डोर इज ओपन, तो हमें द डोर की अरबी जाननी है, तो द डोर को बोलते हैं अल-बाबू। अल-बाबू इज एम आर अरबी में नहीं होता है, तो इसलिए बहुत आसानी है हमारे लिए कि इज एम आर क्या होता है। अल-बाबू ओपन को बोलते हैं मफ्तूहुन, अल-बाबू मफ्तूहुन, द डोर इज ओपन। किसी भी तरह से बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे बुक है उसको अरबी में अल-किताब कहते हैं, तो आप कह सकते हैं अल-किताबु मुफीदुन, अल-किताबु समीनुन, अल-किताबु रखीसुन। इसी तरह से आप कह सकते हैं अल-कलमु, अल-कलमु रखीसुन, अल-कलमु रखीसुन, द पेन इज चीप। इसी को अगर हम कर दें समीनुन तो हो जाएगा एक कॉस्टली, इसी तरह से हम नॉमिनल सेंटेंस में हमने जान सकते हैं कि अगर हमारा पहले जो नाउन है, जो नाउन होगा और अगर वो नाउन प्रॉपर नाउन नहीं है, कॉमन नाउन है, प्रॉपर नाउन होगा तो जाहिर सी बात है प्रॉपर नाउन होगा तो हम कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे। जैसे कि अगर हमें यूज़ कहना है, हमें लास्ट कहना है जैद, जैद माहिर, जैद माहिरुन, तो हमें कहना जैदुन माहिरुन, तो हम कहेंगे जैद इज एक्सपर्ट। तो आप देख रहे हैं कि जो जो प्रॉपर नाउन है उस पर अलिफ लाम नहीं लगाना है, जो कॉमन नाउन है उस पर अलिफ लाम लगाना है। इस तरह से हमारा नॉमिनल सेंटेंस बनके सिर्फ और सिर्फ मैस्कुलिन का हमारा रेडी हो जाएगा। हम इसको यूज़ कर सकते हैं और इसको हम आगे चीज़ों में पढ़ सकते हैं। आप कोई सी भी किताब में देखें, आप देख सकते हैं अल किताब मुफीदुन, आप बहुत सी चीज़ें होंगी आप वहाँ पर देख सकते हैं अल किताब मुफीदुन, तो बहुत सी बातें होंगी। अल बाब मफ्तूहुन, अल बाब मगलूकुन, अल माउ बारिदुन, अल माउ हार्रुन, इस तरह के सेंटेंस हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हैं और अपने लैंग्वेज में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.